Hey guys welcome back to my channel Biosane आज हम लोग पढ़ने वाले हैं B.Sc थर्ड ईयर में ZOOLOGY PAPER-3 का topic associative learning. Associative learning क्या होता है ये चैनल हिंदी और इंग्लिश दोनों ही मीडियम के बच्चों के लिए है, तो आप लोग अच्छे से समझो यार, ठीक है। इंग्लिश लिखी हुई है या हिंदी लिखी हुई है उस पर मत जाओ, ठीक है, क्योंकि आपको अल्टीमेटली खुद से ही लिखना है, खुद से ही अपना कंटेंट बनाना है, खुद से ही अपने नोट्स बनाने हैं और खुद से ही एग्ज़ाम में लिख के आना है। तो यहाँ पे सिर्फ समझो कि आपको कैसे लिखना है, क्या लिखना है, किस तरह से लिखना है, इतना काफ़ी है अगर आप अच्छे हो पढ़ने में। अगर आप कतई गोबर हो तो फिर तो कुछ नहीं हो सकता। अच्छा, तो खैर वो आप जानो आप कैसे हो। अ, तो ASSOCIATIVE LEARNING क्या होती है? ASSOCIATIVE LEARNING, ASSOCIATIVE LEARNING बहुत ही ईजी सा टॉपिक है। अब हर वीडियो में बोल रही हूँ ये तो इजी है इसीलिए इजी बोला जा रहा है, वरना इजी नहीं बोला जाता है हर वीडियो में। तो ASSOCIATIVE LEARNING क्या होता है? पावलोव एक्सपेरिमेंट यहाँ पे हुआ था, पावलोव ने एक्सपेरिमेंट किया था, उसी पे बेस्ड है ASSOCIATIVE LEARNING, ठीक है। हम उन्हीं का एक्सपेरिमेंट पढ़ेंगे और उन्हीं के एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम जानेंगे कि ASSOCIATIVE LEARNING क्या होती है। सबसे पहला पॉइंट है, अ, पावलोव, सॉरी, पावलोव का जो एक्सपेरिमेंट था उसका नाम था क्लासिकल कंडीशनिंग। क्लासिकल कंडीशनिंग में उन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक्सपेरिमेंट किया था जो कि बेस्ड था सलाइवरी रिफ्लेक्स पे। यू कैन सी, लिखा हुआ सब कुछ मेंशन होगा यहाँ पे, ठीक है। तो उन्होंने जो एक्सपेरिमेंट किया था वो किस पे बेस्ड था, सलाइवरी रिफ्लेक्स पे बेस्ड था। फाइन। अच्छा, Pavlov has taken a hungry dog, उन्होंने एक हंग्री डॉग लिया था and connect his duct to measuring experiment. उन्होंने उसकी डक्ट्स को क्या किया था, मेजरिंग एक्सपेरिमेंट के साथ कनेक्ट कर दिया था और उसका क्या नाम था, मेजरिंग, जो कि मतलब, अ, देखता था कि डॉग मतलब सलाइवा में मेजरमेंट, क्या बोल रही हूँ मैं, टंग ट्विस्ट हो रही है, मेजरमेंट करता था। तो उस उस मेजरिंग टूल का नाम था कैलिब्रेटेड सिलेंडर, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ मुझे आप लोगों से पूछनी थी, मैं इस तरह से पढ़ा रही हूँ तो जो भी बच्चे देख रहे हैं अभी के वीडियोस उन लोगों को समझ में आ रहा है, मतलब दिख रहा है, ऑब्वियसली मुझे तो दिख रहा है, बट आप लोगों को कोई प्रॉब्लम तो नहीं, अगर है तो आप लोग कोई अल्टरनेटिव्स बता सकते हो मुझे, ठीक है। और अगर अच्छा लग रहा है तो भी बताना, ठीक है, क्योंकि यार मतलब कुछ अगर मैं आपके लिए कर रही हूँ तो मुझे आपका भी रिस्पॉन्स चाहिए ना कि वो समझ में आ रहा है आपको या नहीं आ रहा है। अच्छा ठीक है, तो क्लासिकल कंडीशनिंग में क्या हुआ, पावलोव ने एक डॉग लिया था। मैं ऐसे ही बता रही हूँ आपको, कहानी की तरह सुनो और समझो। पावलोव ने क्या किया था, एक डॉग लिया था, ठीक। उसको उन्होंने क्या किया, उसका उन्होंने जो डक्ट था, सलाइवरी डक्ट, उसको उन्होंने एक इक्विपमेंट लिया, मेजरिंग इक्विपमेंट, मेजरिंग टूल कह सकते हो, उससे उन्होंने उसको कनेक्ट कर दिया और उस टूल का नाम था कैलिब्रेटेड सिलेंडर। अब क्या हुआ, यहाँ पे आप लोगों को देखो फोटो दिख रही है, इसमें क्या हो रहा है कि जो है ये जो डॉग है इसको पहले, अब इसके, इसके दो फेसेस थे, इस एक्सपेरिमेंट के दो फेसेस थे। पहला जो फेज़ था, जो फेज़ वन था, उसमें क्या किया था तुम्हारे पावलोव जो साइंटिस्ट थे उन्होंने क्या किया था कि पहले जब वो डॉग को फूड दिखा रहे थे, देखो इमेज में दिखा रहे हैं, जो फर्स्ट फेज़ था देखो उसमें इमेज में दिख रहा है कि जब वो डॉग को फूड देते हैं तो उसमें सलाइवेशन होता है। अगर वो भूखा होता है, काफ़ी जब ज़्यादा भूखा होता है तो उसको फूड दिखाते हैं तो उसमें सलाइवेशन होता है। यहाँ पे भी देखो मैंने लिखा है जब बिना बज़र के डॉग के आगे फूड रखते हैं तो सलाइवेशन होता है, ठीक है। तो फिर सेकेंडरी स्टिमुलस में क्या हुआ, इन्होंने एक स्टिमुलस दिया उसको। अब उन्होंने क्या किया, फूड वो बाद में देते थे, पहले वो बज़र बजा देते थे, यानी कि एक बेल टाइप की होती है उसको बजा देते थे, ताकि उस डॉग को लगे कि अब जब ये बज़र बजेगा तब खाना मिलेगा। उसके अंदर उन्होंने ये उसकी मेंटालिटी ही बना दी। तो जब भी बज़र बजता तो वो डॉग समझ जाता कि उसके लिए फूड आया है, भले ही फूड वो नहीं देते लेकिन तब भी वो बज़र बजा देते और उसके अंदर सलाइवेशन होता, क्योंकि वो उसकी मेंटालिटी बन चुकी थी कि जब भी बज़र बजेगा तब तब उसको फूड मिलेगा। तो ये था सेकेंड फेज़। सॉरी राइटिंग थोड़ी सी गंदी हो गई, ठीक है। तो ये था सेकेंड फेज़। तो दो फेसेस थे, एक प्राइमरी स्टिमुलस जब बज़र नहीं था, सेकेंडरी स्टिमुलस जब उन्होंने बज़र के थ्रू फूड दिया तब उसके अंदर क्या हुआ, जब भी उसको बज़र सुनाई देता तो वो समझ आता उसको खाना मिलने वाला और उसके अंदर सलाइवेशन स्टार्ट हो जाता है, यानी कि सलाइवा निकलने लगता है उसके मुंह से, ठीक। ये हो गया आपका क्या सेकेंडरी स्टिमुलस। तो पावलोव एक्सपेरिमेंट जो था ASSOCIATIVE LEARNING पे बेस्ड था पावलोव एक्सपेरिमेंट। और आ, आ, क्या था, क्लासिकल कंडीशनिंग थी, उसके दो फेसेस थे, एक प्राइमरी स्टिमुलस एक सेकेंडरी स्टिमुलस। तो समझ में आया होगा आप लोगों को इतना। Next is operant conditioning. Operant conditioning जो है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट इसमें आपको एग्जांपल दिख रहा है। ये देखो कैट है, ये पजल बॉक्स एक बॉक्स में फंस चुकी है। वो जब भी मतलब उसको बंद कर दिया गया है उस पज़ल में, उस बॉक्स पज़ल में, और एक वो बटन लगा दिया गया है। तो जब भी वो मतलब पहले इधर उधर सब कहीं पुश करती है और वो गेट नहीं खुलता है, फिर अल्टीमेटली वो आके उस बटन पे प्रेस करती है और फिर गेट खुल जाता है। तो उसकी फिर वो फिर दोबारा यही चीज़ रिपीट करती है। तो अभी उसकी ये मेंटालिटी बन जाती है कि जब भी वो उस बटन को प्रेस करेगी गेट खुल जाएगा और वो निकल जाएगी, ठीक है। तो ये है ऑपरेंट कंडीशनिंग। अच्छा, तो इतना समझ में आया ASSOCIATIVE LEARNING क्या होती है। मैंने बोला था ये सेपरेट टॉपिक, उसको सेपरेट वीडियो में ही कवर करा जाएगा। तो होप सो आप लोग को समझ में आया होगा। Next comes to our Q and A part. Q and A में क्या है, आज के एक कैटेगरी बतानी है लर्निंग की। लर्निंग टॉपिक चल रहा है हम लोग का, कैटेगरीज ऑफ लर्निंग हम लोगों ने पढ़ी थी, काफ़ी दो तीन चार कैटेगरीज थी। तो कोई भी एक कैटेगरी मुझे कमेंट में बता दो फटाक से, बिना देरी के, ठीक है। क्योंकि जाहिर सी बात है अगर आप ASSOCIATIVE LEARNING पढ़ने आए हो मेरे चैनल पे तो इसका मतलब आप लोग लर्निंग वाला जो है वो आप लोग पहले ही पढ़ चुके होंगे, ठीक है।
तो जाके अगर नहीं देखा है तो पहले उसे देखो, फिर इसे देखोगे, क्योंकि ये सब कनेक्टेड है, वरना फिर समझ में नहीं आएगा। एंड uh, और जो भी आप लोगों को अपना रिक्वेस्टेड टॉपिक चाहिए वो मुझे बताओ यार कमेंट्स में, ठीक है। And thanks for watching my video.